हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ रंजिना आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पे स्वागत है तो दोस्तो आज हम बनाएंगे पके हुए केले से एक अमेजिंग रेसिपी जो हेल्दी भी है टेस्ट में भी लाजबाब है और आपको पूरा दिन फुल एनर्जेटिक रखने वाली है तो इसके लिए हमने आपर लिया है ये पका हुआ केला और इसे पील करेंगे और इस बोल में डाल लेंगे एड़ करेंगे इसमें काजू बादाम मैंने चार काजू चार बादाम लिये हैं और दो क्रस्ट की हुई हरी लाइची ली हैं और इसमें दूद एड़ करेंगे और इसमें मैंने ली है ये सिल्की बबली चॉकलेट इसमें ऊपर तो चॉकलेट है बट नीचे जो फ्लेवर है चॉकलेट में वो वनीला का फ्लेवर है इसमें तो शेक में काफी अच्छा लगता है तो ये मैंने इसमें डाली है शुगर या हनी बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि चोकलेट भी मीठी है और बनाना भी मीठा है तो ये एकदम परफेक्ट मीठा रहेगा इसमें मैंने इसे जार में डाल दिया है और अब इसे ब्लेंड कर लेंगे ये दिखिए मैंने blend कर लिया है इसे तो आए शर्प कर लेते हैं यहाँ पर मैंने ये glass लिया है छोटा glass है अगर आप चाहें तो shake वाले कोई एक बड़ा glass ले सकते हैं तो इसे मैंने chocolate सिरफ से थोड़ा सा decorate कर लिया है अंदर से और अब ये shake इसमें डाल देंगे ये shake इतना ज्यादा yummy बना है और full energetic shake है आप इसे पी कर 4-5 घंटे आपको बिल्कुल भूख नहीं लगने वाली तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे like और मेरे चैनल को subscribe कीजिए मिलती हूँ अपनी एक और ऐसी ही नई recipe के साथ तब तक के लिए take care bye bye